Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लेकर के आए हैं यूपी टेट स्पेशल क्वेश्चन लेकर के आए हैं, एलिजिबिलिटी टेस्ट सोल्व पेपर को लेकर के आए हैं 2017 का सोशल स्टडी का, जिसमें आज हम लोग देखेंगे चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडालॉजी से क्वेश्चन हम लोग आज देखेंगे। उसके बाद फिर और सोशल स्टडी एंड हिंदी से देखेंगे क्वेश्चन। तो आइए शुरू करते हैं। चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडालॉजी से पहला क्वेश्चन है, संकेत संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, यह कथन किसका है? संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, यह कथन किसका है? तो यह कथन वुडवर्थ का है। वुडवर्थ राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। वुडवर्थ का कथन है संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है। किसने कहा था? वुडवर्थ। वुडवर्थ के द्वारा कहा गया है। वुडवर्थ का कथन है संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, शैक्षिक विकास में मूल्यांकन का अर्थ है। शैक्षिक विकास में मूल्यांकन का अर्थ है, चार ऑप्शन दिया हुआ है, कक्षा अभिलेखों का मूल्यांकन, छात्रों की प्रगति का आकलन, कार्य निष्पादन का मूल्यांकन, ज्ञान क्षमता का मूल्यांकन। तो शैक्षिक विकास में मूल्यांकन का अर्थ होता है ज्ञान क्षमता का मूल्यांकन। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वाग्रही किशोर किशोरी अपनी के प्रति डैश के प्रति कठोर होंगे। किसके प्रति कठोर होंगे? तो समस्या के प्रति। पूर्वाग्रही किशोर किशोरी अपनी समस्या के प्रति कठोर होंगे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संज्ञानात्मक विकास के चार चरणों संवेदी पेशीय, पूर्व संक्रियात्मक, स्थूल संक्रिया संक्रियात्मक और औपचारिक संक्रियात्मक की पहचान की गई है। किसके द्वारा? स्टार्ट के द्वारा या फिर हिलगार्ड के द्वारा या हर्लक के द्वारा या पियाजे के द्वारा। राइट आंसर हो जाएगा पियाजे। ये पियाजे के द्वारा किया गया है संज्ञानात्मक विकास के चार चरण। चार चरणों में संज्ञानात्मक विकास के विभाजित किया था पियाजे ने। पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के चार चरणों में विभाजित किया था। पहला था संवेदी पेशीय, दूसरा पूर्व संक्रियात्मक और तीसरा स्थूल संक्रियात्मक और चौथा औपचारिक संक्रियात्मक। इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर पियाजे, जीन पियाजे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से गुण अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के नहीं है? अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के लिए कौन सा गुण नहीं है? तो बहुत विनीत समवाय में सीमित। आ, कौन से आ, गुण अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के लिए नहीं है पूछा जा रहा है यहाँ पर क्वेश्चन। क्वेश्चन को समझना होगा, मानसिक स्वास्थ्य के लिए नहीं, अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के लिए नहीं है। ये चारों ऑप्शन दिया हुआ है, उसमें से अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के लिए कौन सा ऑप्शन नहीं होगा? पहला अगर हम देखते हैं तो आत्मविश्वास, सहनशीलता, जो कि अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के लिए होता है, गुण ये है। और दूसरा में नियमित जीवन, संवेगात्मक परिपक्वता, यह भी अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के लिए होता है।
और तीसरा में है बहुत विनीत स्वयं में सीमित, ये अच्छे स्वास्थ्य के लिए नहीं माना जाएगा। वास्तविकता की स्वीकृति, स्व मूल्यांकन की योग्यता, ये अच्छे स्वास्थ्य की गुण है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। इसका राइट आंसर ऑप्शन थ्री हो जाएगा, क्योंकि बहुत विनीत स्वयं में सीमित यह जो है अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के लिए नहीं है गुण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम क्षमता निम्नलिखित में से किससे प्रभावित नहीं होती? अधिगम क्षमता किससे प्रभावित नहीं होती है? वातावरण, आनुवांशिकता, दो ऑप्शन है, तीसरा और चौथा ऑप्शन को देख लेते हैं। चौथा ऑप्शन में दिया हुआ प्रशिक्षण शिक्षण, और तीसरा में और चौथा में दिया है राष्ट्रीयता। तो इसमें से प्रशिक्षण शिक्षण, शिक्षण, अनुवंशिकता और वातावरण, ये तो सब प्रभावित करेगा, राष्ट्रीयता जो है इसको प्रभावित नहीं करेगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अधिगम मनोवैज्ञानिक ने बाल अधिगम विकास में पुरस्कार को महत्व नहीं दिया? किस अधिगम मनोवैज्ञानिक ने बाल अधिगम विकास में पुरस्कार को महत्व नहीं दिया है? पावलोव, थॉर्नडाइक, स्किनर, गुथरी। किसने नहीं दिया है बाल अधिगम विकास में पुरस्कार को महत्व? तो ये गुथरी ने पुरस्कार का महत्व नहीं दिया है बाल अधिगम विकास में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक से शिशु के अधिगम को सहायता नहीं मिलती? शिशु को अधिगम के, शिशु के अधिगम को सहायता नहीं मिलती है, किससे नहीं मिलती है? तो स्कूल का अवस्था से इसकी सहायता नहीं मिलती है, अधिगम, शिशु के अधिगम को सहायता नहीं मिलती है स्कूल का अवस्था से। अभिप्रेरणा से मिलता है सहायता, अनुकरण से भी और पुरस्कार से भी। तो राइट आंसर हो जाएगा स्कूल का अवस्था से अधिगम की सहायता नहीं मिलता है शिशु को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वकेंद्रित अवस्था होती है बालक के कितने उम्र में, कौन सा उम्र में स्वकेंद्रित अवस्था होती है? तो इसका राइट आंसर होगा तीन से छह वर्ष। तीन से छह वर्ष में बच्चा स्वार्थी होता है, स्वकेंद्रित अवस्था होता है। जो भी सामान, जो भी खिलौना देखेगा और जो भी जि, जितने भी चीजें देखेगा, स्व सबको सोचेगा कि बस मेरा ही है, मेरे पास ही रहे, हम ही हैं, जो हम हैं सो हम ही हैं, बस ओनली वन। तो स्वकेंद्रित अवस्था होती है बालक का तीन से छह वर्ष तक का। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माँ बाप के साय से बाहर निकल अपने साथी बालकों की संगत को पसंद करना संबंधित है कौन सा अवस्था से? पूर्व किशोरावस्था, किशोरावस्था से, या फिर उत्तर बाल्यावस्था से, या शैशवावस्था से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पूर्व किशोरावस्था से क्योंकि किशोरावस्था से से पहले का जो स्टेज होता है, वो बाहर निकल करके बच्चे खेलने लगते हैं और अपने साथी के साथ, अपने दोस्तों के साथ खेलना ज़्यादा पसंद करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसिक परिपक्वता की ऊंचाइयों को छूने के लिए प्रयत्नरत रहना संबंधित है, किससे संबंधित है? तो किशोरावस्था से संबंधित है, मानसिक परिपक्वता की ऊंचाइयों को छूने के लिए प्रयत्न रहना। किशोरावस्था राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम संबंधित है, किससे संबंधित है? सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम परिणाम की अपेक्षा से, अभ्यास कार्य से। सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम संबंधित अभ्यास कार्य से इसका राइट आंसर होना चाहिए। तत्परता से, ऑप्शन दिया हुआ फोर में तत्परता से, अगर तत्परता नहीं दिया रहता तो अभ्यास होता, तो तत्परता दिया हुआ है तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर तत्परता से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले कारक है, कौन सा कारक है? सीखने की प्रक्रिया को जो प्रभावित करता है वह है प्रशंसा एवं निंदा। प्रशंसा से भी सीखता है बालक और निंदा करने से भी, अनुकरण से भी, प्रतियोगिता से भी। तो इसका इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, ये सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालकों के सीखने से प्रेरणा को किस रूप में उपयोगी माना जाता है? तो बालकों के सीखने में प्रेरणा को किस रूप में उपयोगी माना जाता है? आ, इसको पुरस्कार एवं दंड में बाल से भी बालक सीखते हैं, बालक की व्यक्तित्वता का आदर करने से भी वह सीखते हैं, प्रशंसा एवं भर्त्सना से भी वह सीखते हैं। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। तो आप मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें एंड शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में विद्यार्थियों को अधिगम के लिए प्रेरित करने हेतु किस युक्ति का अनुप्रयोग आप नहीं करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उनकी अत्यधिक प्रशंसा करना। क्वेश्चन पूछ रहा है कि कक्षा में विद्यार्थियों को अधिगम के लिए प्रेरित करने हेतु किस युक्ति का अनुप्रयोग आप नहीं करते हैं? तो अत्यधिक प्रशंसा इसका प्रयोग नहीं किया जाता। उन्हें आत्मगौरव की अनुभूति अनुभूति कराना, छात्रों में स्वास्थ्य प्रतिस्पर्धा स्थापित करना, गतिविधि आधारित शिक्षण अधिगम विधियों का अनुप्रयोग करना, तो ये सब तो करते हैं। उनकी अत्यधिक प्रशंसा करना, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन पूछ रहा है कक्षा में विद्यार्थियों को अधिगम के लिए प्रेरित करने हेतु किस युक्ति का अनुप्रयोग आप नहीं करते हैं क्लास में, कक्षा में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धि एवं सृजनशीलता में सृजनात्मकता, सॉरी, बुद्धि एवं सृजनात्मकता में किस प्रकार का संबंध, सहसंबंध पाया गया है? बुद्धि एवं सृजनात्मकता में किस प्रकार का सहसंबंध पाया गया है? तो धनात्मक सहसंबंध पाया गया। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए सर्वाधिक प्रभावशाली उपाय कौन सा होगा? क्या होगा सर्वाधिक प्रभावशाली उपाय कक्षा में, ताकि कक्षा में अनुशासन बना रहे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, शिक्षण को रोचक एवं व्यवहारिक बनाना। राइट आंसर क्या होगा? शिक्षण को रोचक एवं व्यवहारिक बनाना। कक्षा में अनुशासन बनाए तभी, बना तभी रहेगा जब आप शिक्षण को रोचक बनाएँगे और व्यवहारिक बनाएँगे, तो वह तब कक्षा जो है अनुशासित रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप होते हैं कौन सा? संरक्षित, मूल प्रवृत्तियात्मक, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक, कौन सा होगा इसका राइट आंसर? शैशवावस्था में बच्चों को, बच्चों के क्रियाकलाप होते हैं, देख लेते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संवेगात्मक, सॉरी इसका राइट आंसर हो जाएगा मूल प्रवृत्तियात्मक। शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप डैश होते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मूल प्रवृत्तियात्मक। शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप मूल प्रत्यात्मक होते हैं। Right answer option two. Next question, जिन विद्यार्थियों में समकेतिक समेकित शिक्षा दी जाती है उनके उसके शिक्षकों को किस क्षेत्र विशेष में प्रशिक्षित करना चाहिए? व्याख्यान विधि द्वारा शिक्षण या फिर विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की पहचान और शिक्षण। तो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, क्योंकि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को अगर आप पहचान कर लेंगे और उनके अनुसार से उनको शिक्षण दिया जाएगा तो उनको प्रशिक्षित करना एक शिक्षक का एक कर्तव्य होता है। एक शिक्षक को पहचान करके आवश्यकता वाले विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पहचान करके प्रशिक्षण देना, समेकित शिक्षा इसी को कहते हैं, समेकित शिक्षा दी जा सकती है एक शिक्षक के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस समूह के बच्चों को समायोजन की समस्या होती है? किस समूह के बच्चों को समायोजन की समस्या होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, कुशाग्र बुद्धि के बच्चे। कुशाग्र बुद्धि के जो बच्चे होते हैं उनको समायोजन की समस्या होती है, सभी में घुल मिल आसानी से वे नहीं घुलते मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी शिक्षक को यदि यह लगता है कि उसका एक विद्यार्थी जो पहले विषय वस्तु को भली प्रकार सीख रहा था उसमें स्थिरता आ गई है, शिक्षक को इसमें इसे आ, क्या करना चाहिए? विषय को स्पष्टता से पढ़ाना चाहिए, सीखने की प्रक्रिया की स्वाभाविक स्थिति मानना चाहिए। सीखने की प्रक्रिया का ये स्वाभाविक स्थिति है।
कि कभी कभी स्थिरता आ जाती है, सीखने की प्रक्रिया में कभी कभी स्थिरता आ जाती है, इसलिए इसको स्वाभाविक मानना चाहिए। इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, सीखने की प्रक्रिया की स्वाभाविक स्थिति इसको मानना चाहिए एक शिक्षक को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपनी कक्षा में एक विद्यार्थी की प्रवृत्ति को यदि शिक्षक बदलना चाहता है तो उसे क्या करना होगा? तो उसके लिए उसे उसके समूह के सभी सदस्यों की प्रवृत्ति बदलनी होगी। जिस समूह में वो बालक या विद्यार्थी या बच्चा रहता है तो उस पूरे समूह को, उस पूरे समूह की प्रवृत्ति को बदलनी को पूरे समूह के सदस्यों की प्रवृत्ति को बदलनी होगी, तभी वह बालक में प्रवृत्ति बदलेगी। तो इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास का वही संबंध परिपक्वता से है जो उद्दीपन का डैश से है, किससे होगा? तो इसका राइट आंसर है प्रतिक्रिया से। विकास का वही संबंध परिपक्वता से है जो उद्दीपन का प्रक्रिया से है। Right answer option one. Next question है, पियाजे मुख्यतः डैश के क्षेत्र में योगदान के लिए जाने जाते हैं। किस क्षेत्र में पियाजे, जीन पियाजे योगदान के लिए जाने जाते हैं? ज्ञानात्मक विकास, भाषा विकास, नैतिक विकास या फिर सामाजिक विकास। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ज्ञानात्मक विकास। जीन पियाजे जाने जाते हैं, ज्ञानात्मक विकास क्षेत्र में योगदान के लिए जीन पियाजे को जाना जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कभी दो या अधिक व्यक्ति एक साथ मिलते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं तो वे एक सामाजिक समूह का निर्माण करते हैं। यह कथन सत्य है या फिर आंशिक रूप से सत्य है या कदाचित सत्य है या फिर असत्य है। जब कभी दो या अधिक व्यक्ति एक साथ मिलते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं तो वे एक सामाजिक समूह का निर्माण करते हैं। तो यह सत्य है। जब दो व्यक्ति आपस में मिलते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं तो सामाजिक समूह का निर्माण करते हैं। इसका राइट आंसर जगह ऑप्शन वन सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका भली प्रकार ध्यान रखना चाहिए? शिक्षण प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका भली प्रकार ध्यान रखना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, विद्यार्थियों की सक्रिय सहभागिता को अच्छी तरह से ध्यान रखना चाहिए शिक्षण प्रक्रिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित व्यक्तियों में से कौन अपने बच्चे बच्चों की आंतरिक प्रेरणा दे रहा है? ऑप्शन देख लेते हैं कौन प्रेरणा दे रहा है। अगली कक्षा में कक्षोन्नति पाने पर नंद कुमार अपने पुत्र को कहानी की पुस्तकें देते हैं।
और ऑप्शन टू में है, फादर रॉबर्ट अपनी कक्षा में उन बच्चों को चॉकलेट देते हैं जो अच्छा व्यवहार करते हैं। ऑप्शन थ्री में है, अपने पुत्र के जन्मदिन पर गिरिजोश कुमार दावत देते हैं। और चौथा में है, विज्ञान विषय में सर्वोच्च अंक पाने पर राकेश कुमार अपने पुत्र को प्रशंसा करते हैं। तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन फोर, विज्ञान विषय में सर्वोच्च अंक पाने पर राकेश कुमार अपने पुत्र को प्रशंसा करते हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित व्यक्तियों से कौन अपने बच्चों, बच्ची की आंतरिक प्रेरणा, तो प्रशंसा करने से किसी भी बच्चे में आंतरिक प्रेरणा उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर प्रशंसा किया जा रहा है राकेश कुमार के द्वारा अपने पुत्र की, तो इस प्रकार से उनका पुत्र जो है आंतरिक रूप से प्रेरित होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों के सामाजिक विकास में डैश का विशेष महत्व है। किसका विशेष महत्व है बच्चों को सामाजिक विकास में? तो खेल का सबसे महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, हमेशा इस क्वेश्चन को हर एग्जाम में लगभग पूछा ही जाता है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। बच्चों के सामाजिक विकास में डैश का विशेष महत्व है। किसका विशेष महत्व है? तो खेल का। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाटिया बैटरी का प्रयोग निम्न में से किसके प्रशिक्षण, सॉरी परीक्षण हेतु किया जाता है? भाटिया बैटरी का प्रयोग किस प्रकार का परीक्षण में उसका भाटिया बैटरी का प्रयोग किया जाता है? तो बुद्धि परीक्षण में भाटिया बैटरी का प्रयोग किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है चाइल्ड psychology से, कोहलबर्ग का विकास सिद्धांत निम्न में से किससे संबंधित है? कोहलबर्ग का विकास, विकासात्मक सिद्धांत जो है किससे संबंधित है? संज्ञानात्मक विकास से या भाषा विकास से? ऑप्शन और दो देख लेते हैं, नैतिक विकास है या फिर सामाजिक विकास है? तो सबको पता है नैतिक विकास इस, इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोहलबर्ग का विकास का सिद्धांत नैतिक विकास से संबंधित है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री नैतिक विकास। तो ये थे आज के हमारे चाइल्ड psychology एंड पेडालॉजी से कुल थर्टी क्वेश्चन, और यूपी टेट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, यूपी टेट होने वाला है और इसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, 2017 का ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन था। तो अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you.